ऐसे और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब बटन को दबाएं और बेल आइकन को जरूर क्लिक करें। साल की शुरुआत में ही Honor ने अपना बेहद ही stylish looking device Honor 9 Lite Bharat में पेश किया था, जो कि अपनी लुक्स की वजह से काफ़ी चर्चा में भी रहा था। वहीं एक बार फिर से कंपनी इसी प्राइस रेंज में एक stylish looking device Honor 9N लेकर आ गई है, जिस पर कंपनी का कहना है कि इस बार आपको इसमें कुछ इंप्रूवमेंट्स भी देखने को मिलेंगे। तो चलिए आज मैं आपको इन दोनों फ़ोन्स का एक छोटा सा स्पेसिफिकेशन बेस्ड comparison ओवरव्यू दिखाता हूं, जिसमें हम जानने की कोशिश करते हैं कि क्या वास्तव में कंपनी ने Honor 9N में इंप्रूवमेंट्स किए हैं या फिर ये सिर्फ लुक्स वाइज ही बेहतरीन बनाया गया है। सबसे पहले डिज़ाइन और डिस्प्ले की ओर देखा जाए तो इसमें कोई दो राय नहीं कि Honor 9 Lite और Honor 9N दोनों ही प्रीमियम क्वालिटी के स्मार्टफोन्स लगते हैं। इन दोनों के बैक साइड पर आपको ग्लास मिल जाएगा जो कि इनकी लुक्स को और भी एनहांस करता है, और इनके फिंगरप्रिंट सेंसर भी इनके बैक साइड पर ही दिए गए हैं। और जब आप इन दोनों फोन्स को हाथ में पकड़ेंगे तो आपको एक अच्छी ग्रिप भी मिल जाएगी। और ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि दोनों ही फोन्स काफ़ी कॉम्पैक्ट हैं और लाइट वेट भी हैं। इसके अलावा आपको बता दूँ कि एक और जहाँ Honor 9 Lite एक बॉक्स फिनिश वाला स्मार्टफोन है, इसके एजेस आपको ऑलमोस्ट स्क्वायर टाइप मिलेंगे। दूसरी ओर Honor 9N में जो एजेस हैं वो एकदम राउंड है और इसी वजह से ये फ़ोन कुछ हद तक आपको iPhone 10 की भी याद दिला देगा। वहीं अगर हम फ्रंट में देखें इनकी लुक्स में तो Honor 9N यहाँ पर आपको ज़्यादा पसंद आने वाला है, और ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इसमें आपको नॉच मिलता है, जबकि Honor 9 Lite एक फुल विजन डिस्प्ले वाला स्मार्टफोन था, इसमें ऊपर और नीचे दोनों में आपको बेजल्स मिलते थे। अब अगर हम डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि Honor ने इंप्रूवमेंट्स किए हैं। Honor 9N में आपको मिलेगा 5.84 इंच का फुल HD plus resolution वाला डिस्प्ले, जबकि Honor 9 Lite में 5.65 इंच का फुल HD plus resolution display मिलता था। साथ ही साथ इस बार स्क्रीन टू बॉडी रेशियो भी बढ़ा दिया गया है। Honor 9N में आपको 79.5% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो मिलता है, जबकि Honor 9 Lite में 75.5% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो मिलता है। और दोनों ही फोन्स डिस्प्ले वाइज आपको ज़रूर पसंद आएंगे, और अगर आप मल्टीमीडिया एंथुसियास्ट हैं तो डेफिनेटली इनके जो कलर्स और वाइब्रेंट टेक्सचर हैं वो आपको ज़रूर लुभाएंगे। परफॉर्मेंस वाइज इस बार आपको कोई भी चेंज देखने को नहीं मिलेगा। Honor 9N और Honor 9 Lite दोनों में ही Kirin 659 chipset मिलता है और लगभग 15,000 रुपये में दोनों में आपको 4 GB RAM के साथ 64 GB की स्टोरेज मिल जाती है, जिसको आप हाइब्रिड सिम स्लॉट के जरिए एक्सपैंड कर सकते हैं। वहीं बैटरी की बात करें तो वो भी एग्जैक्टली सेम है, यानी दोनों में आपको 3000 mAh की बैटरी मिल जाती है। कैमरा सेक्शन पर अगर नजर डाली जाए तो Honor 9N और Honor 9 Lite दोनों में ही आपको 13 + 2 मेगापिक्सल का रियर कैमरा मिलता है, जिसमें आपको PDAF technology मिल जाती है और दोनों का जो सेकेंडरी सेंसर है वो डेप्थ सेंसर के काम आता है। लेकिन इन दोनों का फ्रंट कैमरा जो है वो आपको अलग मिलेगा। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ऑन पेपर्स Honor 9N में थोड़ी सी क्वालिटी इंप्रूव की गई है, उसमें आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिल जाता है, जबकि Honor 9 Lite में आपको 13 + 2 मेगापिक्सल का फ्रंट शूटर मिलता था। हालांकि यहाँ पर आपको बता दूं कि आप दोनों के फ्रंट कैमरा से बोके इफेक्ट वाली सेल्फीज क्लिक कर पाएंगे।
अब अंत में वर्डिक्ट देखा जाए तो इसमें कोई दो राय नहीं कि हार्डवेयर वाइज ये फ़ोन ऑलमोस्ट सेम है। इसमें कुछ मेजर चेंज आपको देखने को नहीं मिलेगा सिवाय फ्रंट कैमरा के, जिसमें कंपनी ने पिक्सल काउंट को बढ़ा दिया है। लेकिन लुक वाइज डेफिनेटली ये एक नया फ़ोन है। इसके आपको एजेस जो हैं वो राउंड मिलते हैं, साथ साथ ये ट्रेंडिंग नॉच के साथ आता है और कंपनी ने इस बार दो नए कलर्स को भी ऐड कर दिया है। यानी इस बार आपको ये फ़ोन जैस्पर ग्रीन और पर्पल कलर में मिल जाता है, जो कि बेहद ही शानदार है। इनफैक्ट अगर आप इस फ़ोन को बाहर निकालेंगे तो डेफिनेटली लोग आपसे इस फ़ोन के बारे में ज़रूर पूछेंगे। ऐसे में अगर आप लगभग 15,000 रुपये में एक स्टाइलिश फ़ोन तलाश रहे हैं तो आप Honor 9N को कंसिडर कर सकते हैं। पर एनीवे, ये तो थी मेरी राय इस फोन को लेके। आप क्या सोचते हैं प्लीज़ वो मेरे कमेंट बॉक्स में लिखें। और हमेशा की तरह अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। एंड एज यूजुअल अगर आप हमसे चैट करना चाहते हैं तो आप इन दी गई आईडी पर जाकर जुड़ सकते हैं, या फिर मैंने अपनी पर्सनल आईडीज डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है। Until then, this is Keshav Khera signing off.